हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका स्टडी हैक चैनल पे। जैसा कि आपको पता है कि अभी हमारी vocab की सीरीज चल रही है, जिसमें हम बात करते हैं vocab की एकदम बेसिक लेवल से, जिन्हें कुछ नहीं भी आता होगा vocab में वो भी सीख सकते हैं। इसमें हम नया करते क्या है, तो इसमें हम यूज करते हैं Mnemonics टेक्निक, ठीक है। आपने बहुत जगह Mnemonics पढ़ा भी होगा, ठीक है। तो Mnemonics के साथ साथ हम पिक्चर का भी यूज करते हैं, ठीक है, पिक्चर टेक्निक यूज करते हैं। और जिनके Mnemonics और पिक्चर से अगर आपको समझ नहीं आती तो हम उसकी स्टोरी भी फॉर्म करते हैं, स्टोरी के रूप में समझने की कोशिश करते हैं, ताकि आपको exam के समय चीज़ें याद रहे। जब आप क्वेश्चन देखो तो आपको स्ट्राइक कर जाए कि ऐसे ऐसे स्टोरी सर ने बताया था इस समय, तो ये ये है इसका आंसर, ठीक है। तो आपको ऑप्शन देखते ही आंसर फटाक से आ जाएगा, ठीक है। हमारी क्लास डेली फाइव पी एम पे होती है, मंडे टू फ्राइडे, और सैटरडे को बता दूं स्टैटिक की क्लास होती है, ठीक है। और ये कंप्लीट क्लास english की, इसमें हम डिस्कस करते हैं, पी वाई क्यू करते हैं और कुछ इंपॉर्टेंट ग्रामर रूल्स भी डिस्कस करते हैं। तो जैसा आप जुड़े होंगे तो अभी तक हमारी नाइनटीन एपिसोड हो चुकी है, आज हमारा ट्वेंटीथ एपिसोड है, ठीक है। आप यूँ कह सकते हो कि ट्वेंटीथ क्लास है, ठीक है। तो चलिए बिना देरी के शुरू करते हैं अपना क्लास और जानते हैं कि क्या है आगे। तो जैसा कि कल मैं होमवर्क मैंने दिया था, लास्ट क्लास में होमवर्क देता हूँ जिसके आपको आंसर करने होते हैं कमेंट में, या फिर आप जो भी अप्रिसिएशन देना चाहते हो वो कमेंट करें तो मैं उसको इंक्लूड करता हूँ। तो होमवर्क का आंसर किया मधुलिका पाटिल ने, कोमल यादव ने, ठीक है, और मोहित पाठक ने, इन्होंने होमवर्क का आंसर किया। बाकी इशिका जी लिखती है wonderful sessions as always, thank you so much. Kusum Sharma, आप ट्राई करो कि होमवर्क का भी आंसर करो तो काफ़ी अच्छा होगा, ठीक है। तो मैं इसको डिस्कस करूंगा जो भी होमवर्क था। वाइट हॉर्स, वाइट हॉर्स नहीं था मधुलिका जी, वाइट एलिफेंट था, ठीक है। और कोमल, ये एलिमेंट्स नहीं एलिफेंट्स था, ठीक है। तो आप लोग थोड़ा सा ध्यान रखें, ठीक है, कि क्वेश्चन क्या था, क्वेश्चन भी लिखे और उसका आंसर, ठीक है। तो आप लोगों का सही है आंसर, ठीक है। तो मैं आगे डिस्कस करूंगा, इसको मैंने इंक्लूड किया है डिस्कस करने के लिए, ठीक है। तो चलिए क्लास स्टार्ट करते हैं बिना देरी के। तो पहला vocab है आज का एवेंज, ठीक है। एवेंज मतलब होता है बदला लेना, ठीक है। किसी से आप बदला लेते हो उसी को बोलते हैं एवेंज, ठीक है, रिवेंज, एवेंज, ठीक है। तो इसका सिनोनिम्स की बात करें तो हो जाएगा पनिश, वेंजेंस, विंडिकेट, ठीक है। ये सब इसके सिनोनिम्स हैं। आप ये देखो, ये मूवी देखो एवेंजर है, ठीक है। तो ये बदला लेते हैं, ये सब सुपर हीरो है जो कि बुराई के प्रति बदला लेते हैं, ठीक है, एवेंज करते हैं, तो इसलिए इनका नाम एवेंजर पड़ा था, ठीक है। तो आप ऐसे मूवीज से याद रख सकते हो, आपको चीजें याद रखेंगी। और Antonyms की बात कर ले तो वो होगा फोरगो, कंडोन। कंडोन मतलब क्या होता है, माफ कर देना, ठीक है। अगर आप बदला नहीं ले रहे हो तो उसको अपोजिट क्या है, माफ कर दे रहे हो, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं।
नेक्स्ट है एवर्जन। एवर्जन मतलब होता है घृणा, डिसलाइक, डिटेस्ट, हेट, ये सब क्या है, इसके सिनोनिम्स है, ठीक है। अब अब इसको याद कैसे कर सकते हो, इसके Mnemonics मैं बताता हूँ। अभी अभी कुछ दिन हाल में ट्रेंड में चला था, ठीक है, पिछले साल ही चला था कच्चा बादाम, ठीक है। तो इतना वायरल हो गया था कि इस पे टिकटॉक पे, इंस्टाग्राम पे इतने रील्स बन गए थे कि लोग ऊब गए थे, ठीक है, उनसे नफरत होने लगी थी। इस वर्जन से आपको अब नफरत होने लगी, जब ज्यादा हो जाता है बोलते ना क्या वर्जन लगा दिया, अब इससे नफरत हो गई, तो वही होता है एवर्जन मतलब घृणा, ठीक है। तो ऐसा आप याद रखना कच्चा बादाम से। और एंटोनिम से बात कर ले तो होगा लाइक, डिजायर। लाइक मतलब क्या होता है, पसंद करना, ठीक है। आप देख सकते हो डिसलाइक के लिए हम ऐसे करते हैं ना, बट होते हैं हमारे इमोजी, और लाइक के लिए ऐसे, तो ऐसे भी आप याद कर सकते हो। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट है अवॉइड। अवॉइड मतलब क्या होता है, टालना, ठीक है, कोई भी चीज को टाल मटोल करते हैं ना, वही होता है अवॉइड। और evade, keep away from, steer clear of, keep at arm's length, ठीक है, कीप एट आर्म्स लेंथ भी होता है, ये एक ईडियम भी है। तो ये सब का मतलब ही होता है टालना, ठीक है। जैसे कि आप देख लो, अगर आपके बहुत सारी इनकम होंगे, बहुत सारे लोग जो होते हैं टैक्स से भागते हैं, टालते हैं टैक्स को कि चलो इस, इस बार नहीं देना है ताकि मेरे जो पैसे बच जाए, ठीक है। आप जैसे ये ले सकते हो कि अगर कोई लड़की डाइट पे हो, जिसने डाइट प्लान शुरू किया, उसको फास्ट फूड दोगे तो क्या करेगी, टाल देगी, बोलेगी नहीं नहीं मुझे नहीं खाना, मैं डाइटिंग पे हूँ, मुझे अपना फिगर मेंटेन करना है, ठीक है। तो एंटोनिम्स की बात कर लो जाएगा कन्फ्रंट, इंडल्ज मतलब क्या होता है, सामना होना, ठीक है। आप किसी चीज को टाल रहे हो तो उसका अपोजिट क्या होगा, आपका सामना हो गया उससे, ठीक है। तो आप याद रखना है, ऐसे डाइटिंग पे हो तो फास्ट फूड को क्या करोगे, टाल दोगे, अवॉइड कर दोगे, इवेड कर दोगे। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है ऑ। ऑ मतलब होता है श्रद्धा, ठीक है। एडमायरेशन, वंडर, अमेजमेंट, ये सब इसके क्या है, सिनोनिम्स है, ठीक है। निकलता है ना जब कोई भी अच्छी चीज देख लेते हैं, वंडर होता है, वो कैसे निकलता है आवाज, ओह, ठीक है, वाह, ऐसा हम कहते हैं ना। तो ऐसे फिगर देख लो कि यहाँ पे ये रॉक है, आप जानते ही होंगे, ड्वेन जॉनसन है, ठीक है, इनका पूरा नाम, हॉलीवुड के एक्टर हैं और ये फाइटर भी थे। तो नीरज चोपड़ा ने जब जेवलिन थ्रो किया तो रिकॉर्ड बना दिया नया, तो लोग क्या कह रहे थे, वाओ, ओ, ऐसे उनको एडमायर कर रहे थे, वंडर हो रहे थे, अमेजमेंट बोल सकते हैं, ठीक है। तो इसके एंटोनिम्स की बात कर ले तो हो जाएगा डिस्पाइस। डिस्पाइस मतलब क्या होता है, नफरत करना, ठीक है। किसी की आप प्रशंसा नहीं करोगे तो क्या करोगे, नफरत करोगे, उनकी बुराई करोगे। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। आप ऐसे याद रखना, नीरज चोपड़ा का याद रखना, गोल्ड थ्रो। चलिए नेक्स्ट बात कर ले। नेक्स्ट है औरे। औरे मतलब क्या होता है, विकृत। औरी मतलब क्या होता है, विकृत।
क्रूकडली, रॉन्ग, ये सब क्या है, इसके सिनोनिम्स है। अगर आप यहाँ कार्टून देखो तो इसके देखो फेस जैसे नॉर्मल हो तो वैसे नहीं, विकृत हो गया, म्यूटेट हो गया, ठीक है, अपने पाथ से भटक गए हैं, ठीक है, कह सकते हो। जैसे आप देख सकते हो अभी हाल में ही ट्रेन हादसा ही हुआ था उड़ीसा में, तो ऐसे भी याद कर सकते हो कि बहुत गलत हुआ था कि अपने पाथ से भटक गया था, पटरी से उतर गया था, ठीक है, विकृत हो गया था। तो ऐसे आप चीज़ों को याद रिलेट करके याद कर सकते हो। Antonyms की बात कर ले तो जाएगा स्ट्रेट, सिमेट्रिकल। स्ट्रेट मतलब क्या होता है, सीधा, ठीक है। चलिए आप ऐसे फिगर याद रखना, ये दो फिगर याद रखो तो आपको चीज़ें आसानी से याद रहेगी, और एक दो बार आप देख लेना वर्ड को। होता है बहुत बार वर्ड हमारे सामने से नहीं आते हैं तो हमें दिक्कत होती है, लेकिन आप एक दो बार देखोगे तो याद हो जाएगी चीज़। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट हमारा वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन का सेशन आ गया। तो आज का जो पहला वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन है वो है आर्चीपेलागो। आर्चीपेलागो मतलब क्या होता है, द्वीप समूह, ठीक है। आपने इसे ज्योग्राफी में पढ़ा होगा, ठीक है, अगर आप ज्योग्राफी पढ़ रहे होगे तो वहाँ पे आपको इसका जिक्र हुआ होगा। और large body of water with many island, ठीक है, एक लार्ज बॉडी होता है वाटर का, जैसे कि आप बोल सकते हो सी हो गया, ओशंस हो गया, तो उसमें बहुत सारे मेनी आइलैंड होते हैं, ठीक है। तो बहुत सारे आइलैंड के समूह को ही, द्वीप समूह को ही बोलते हैं आर्चीपेलागो, ठीक है, आप याद रखना। नेक्स्ट है आर्काइव। आर्काइव मतलब क्या होता है, अभिलेखागार, ठीक है, अभिलेखागार मतलब जहाँ पे आप अपने क्या करते हो, पब्लिक या गवर्नमेंट के हिस्टोरिकल रिकॉर्ड केप्ट करके रखते हो। आपके घर में भी होगा ऐसा कुछ, आप अलमारी में रखते होगे, ठीक है, ऐसे रैक बनाते हैं, फिर उसमें अपने जो भी पब्लिक या गवर्नमेंट वाला हिस्टोरिकल डॉक्यूमेंट्स होते हैं इंपॉर्टेंट, उनको रखते हैं, ठीक है। आप अगर सरकारी ऑफिस में जाओगे तो आपको ये चीज़ देखने को मिल जाएगी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट है अरीना। अरीना मतलब क्या होता है, अखाड़ा, ठीक है, a place where fight takes place, ठीक है। आप लोगों ने देखा ही होगा जहाँ पे बॉक्सिंग होता है, डब्ल्यू डब्ल्यू ई होता है, तो वो जो रिंग बना होता है, प्लेस जो होता है, जो रिंग बना होता है, जो फेंसिंग करके रिंग बना होता है, उसी को बोलते हैं एरिना, अखाड़ा, ठीक है। पहले कुश्ती होती थी तो वहां पे अखाड़ा यूज किया जाता था, और बॉक्सिंग होती है, ठीक है, और फाइट्स होती हैं, जिमनास्ट। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है एरिस्टोक्रेसी। एरिस्टोक्रेसी मतलब क्या होता है, श्रेष्ठ जनों द्वारा राज्य में शासन होना, ठीक है, जो गवर्नमेंट बाय द नोबल्स, ठीक है, government by person of highest social order, ठीक है, जो एकदम उच्च तबके के व्यक्ति होंगे उनके द्वारा जो शासन होता है, नोबल्स बोलते हैं उनको, ठीक है, श्रेष्ठ जन, तो उसी, उसी को बोलते हैं हम एरिस्टोक्रेसी, ठीक है। आप फिगर से देख पा रहे होंगे ये सब कौन सा नोबल लोग हैं, इन लोगों के द्वारा शासन किया जाता था, ठीक है, तो उसी को बोलते थे एरिस्टोक्रेसी। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं।
नेक्स्ट है आर्सेनल। आर्सेनल मतलब है शस्त्रागार, ठीक है, जहाँ पे हम लोग अपना शस्त्र रखते हैं। A military structure where arms and ammunition and other military equipments are stored and training is given in the use of arm, ठीक है, जहाँ पे हम सारी अपने शस्त्र रखते हैं और वहाँ पे ट्रेनिंग भी दिया जाता है कि शस्त्र को कैसे इस्तेमाल करना है, ठीक है। आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे तरह तरह की गन्स है, ठीक है, तो ये सब आर्सेनल है, शस्त्रागार, यहाँ पे ये सब शस्त्र है हमारे, ठीक है। एक होता था अस्त्र और एक होता था शस्त्र, ठीक है, आपको हो सके तो इसके में अंतर पता होगा, ठीक है, ये मैं कभी और बताऊंगा, अस्त्र और शस्त्र में अंतर होता है, ठीक है। आप यहाँ पे देख पा रहे हो इस इमेज में शस्त्र भी है, ये सब शस्त्र के कैटेगरी में आते हैं और ये सब अस्त्र की कैटेगरी में आते हैं, ठीक है। अब आप ऐसा समझ जाओगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। तो नेक्स्ट हमारा ईडियम एंड फ्रेजेस का सेशन है, जैसा कि होता है। तो आज का जो ईडियम है पहला है वो है अ वॉक ऑफ लाइफ, ठीक है, किसी व्यक्ति का पेशा या रुतबा, ठीक है। आप अपने लाइफ में कहाँ तक चलते हो, कहाँ जाके पहुंचते हो, तो आपका क्या होता है, पेशा होता है, जिस पेशे पे या रुतबे से आप जाते हो वही होता है अ वॉक ऑफ लाइफ, ठीक है। अगर आपको डॉक्टर बनना है तो आप उसी पाथ पे फॉलो करते हो, चलते जाते हो आगे तक, तो इसलिए कहा जाता है अ वॉक ऑफ लाइफ। जो आपका पेशा होता है, रुतबा होता है, ठीक है, सबका अलग अलग होता है। अ पर्सन्स ऑक्यूपेशन और अपोजिशन विद इन सोसाइटी, ठीक है, उसी को बोलते हैं अ वॉक ऑफ लाइफ। देख पा रहे हो अब इसका पेशा क्या है, अब इस डॉग को देख रहे होंगे, सीना चीर के बता रहा है कि वॉक ऑफ लाइफ इनका क्या है, वफादारी करना, ठीक है, घर की रखवाली करना, तो हर किसी का अलग अलग पेशा होता है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है अ वेट ब्लैंकेट, ठीक है, मतलब क्या होता है, कबाब में हड्डी, ऐसा पर्सन जो कि डिस्करेज कर दे या फिर इंजॉयमेंट को खराब कर दे, ठीक है। आप मान लो कि प्लान बना रहे हो, ऐसा आपका दोस्त होगा वेट ब्लैंकेट, प्लान बना रहे हो कि हमें गोवा जाना है, लेकिन वो लास्ट मोमेंट में प्रोग्राम को कैंसिल कर देता है, बोलता है नहीं भाई मेरे पास पैसे नहीं है, तो बोलेगा मेरे घर वाले जाने नहीं देंगे, तो मुझे, मैं बीमार हो गया हूँ, तो आपका सारा मजा किरकिरा कर देते, सारे प्लान पे पानी फेर देते, ठीक है। A person who discourage enjoyment और enthusiasm, someone who prevent other people from having fun, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट है अ व्हाइट एलिफेंट, यही मैंने क्वेश्चन दिया था होमवर्क में, ठीक है, सबने सही आंसर किया था। मतलब क्या होता है, महंगा और परेशानी का स्रोत, ठीक है। अगर आपके पास सफेद चीज हो या सफेद आप ले लो कि आपके पास कुर्ता हो, तो क्या होता है कि उसको रख रखाव बहुत महंगा होता है और बार बार उसको वॉश करो, ठीक है, और परेशानी भी आती है कि कहीं इसमें दाग ना लग जाए, ठीक है, तो इसलिए कहा जाता है अ व्हाइट एलिफेंट, महंगा और परेशानी का स्रोत, ठीक है, कॉस्टली एंड ट्रबलसम पोजीशन, ठीक है। तो ऐसा आप याद रखना है। देख पा रहे हो व्हाइट एलिफेंट है, इसमें दाग धब्बे भी पड़ सकते हैं, तो इसका मेंटेनेंस बहुत ही हाई हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं।
नेक्स्ट है अ वाइल्ड गूज चेस, ठीक है, मतलब होता है निरर्थक खोज। गूज मतलब क्या होता है, आप इसको बोल सकते हो बत्तख या फिर हंस, इन सबको गूज बोलते हैं, ठीक है। तो आप जंगली गूज के पीछे जाओगे मतलब क्या है, आपको कुछ नहीं मिलेगा, वो भाग जाएगा जंगल में, तो आपका फुटाइल सर्च भी बोलते हैं इसको, ठीक है। फटाइल सर्च, अनप्रॉफिटेबल एडवेंचर और वर्थलेस हंट और चेस, ठीक है। और वाइल्ड गूज चेस मतलब होता है निरर्थक खोज। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। या फिर आप ऐसे कर सकते हो कि अगर आप बस टर्मिनल पे हो, ठीक है, वहां पे आपका किसी ने पर्स मार लिया, फिर आप कहाँ कहाँ खोजोगे कि कौन सा व्यक्ति था, तो ये एक वाइल्ड गुज चेस होगा, ठीक है। आप कितना भी कोशिश करोगे आपको वह बंदा मिलेगा नहीं। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है अ वुल्फ इन शिप्स क्लॉथिंग, ठीक है, मतलब भेड़ की खा भेड़ की खाल में भेड़िया, देख पा रहे होगे ये भेड़ का खाल पहने भेड़िया कितना इंजॉय में है कि आज चलो आज तो हमें भोजन मिलेगा, सारे भेड़ को सफा चट कर जाएंगे, देख पा रहे होंगे। यहाँ देख लो आप इसको कैसे तैयार है, ठीक है। तो hypocrite a dangerous person pretending to be harmless, ऐसा कोई पर्सन जो कि ऐसा दिखाता हो कि नहीं नहीं मैं आपका बहुत हित हित हूँ, मैं आपका मैं आपके साथ हूँ, लेकिन वो क्या करता है, आपका ही बुरा करता है, ठीक है। तो कॉन्ग्रेचुलेसन आप लोगों को कि अभी तक हम लोगों ने सेंचुरी कर लिया है vocab का, सौ वर्ड्स डिस्कस हो चुके हैं। अब सौ तो ये कहने के हो गए, पर हर वर्ड के Synonyms Antonyms ऐसे करके क्वेश्चन आंसर करता हूँ तो वो फाइव हंड्रेड से भी क्रॉस कर गए होंगे अप्रॉक्स, ठीक है। तो चलिए आगे बात करते हैं। तो आगे जैसा कि आपको पता है कि हमारा एक पेंडोरा बॉक्स होता है जिसमें हम की लेके जाते हैं फिर इसको ओपन करते हैं, तो उसमें से क्या निकलता है। अगर आप लोग रेगुलर होंगे तो आपको पता होगा, अगर न्यू है तो मैं बता दूं कि जब पेंडोरा बॉक्स ओपन होता है तो उसमें से हंड्रेड ग्रामर के रूल्स निकलते हैं इंपॉर्टेंट, जिसकी हेल्प से हम एरर detection और सेंटेंस इंप्रूवमेंट के क्वेश्चन को सही करते हैं, ठीक है। और एक साथ हम सौ रूल डिस्कस नहीं कर सकते, तो हम हर क्लास में एक एक रूल लाते हैं, सब इंपॉर्टेंट होते हैं, ताकि आपको समझने में दिक्कत ना हो, परेशानी ना हो, ठीक है। तो आज का रूल है पार्टिसिपल और इन्फिनेटिव्स की बात कर रहे थे, तो मोस्ट प्रोबेबली आज ये खत्म हो जाएंगे, ठीक है। तो क्या कह रहा है कि पार्टिसिपल्स जो भी है, considering, judging, referring, concerning, regarding, viewing, broadly speaking, ये सब जो है कोई भी सब्जेक्ट ऑफ रेफरेंस नहीं लेते हैं, ठीक है। आपको मैं करेक्ट सेंटेंस बताता हूँ कि करेक्ट सेंटेंस है considering the case I took the decision, ठीक है। तो ये सब्जेक्ट ऑफ रेफरेंस नहीं है, लेकिन अगर सब्जेक्ट ऑफ रेफरेंस कहीं पे आ जाए तो वो नहीं लेते हैं। ये इनसे तो क्वेश्चन बहुत कम पूछा जाता है, ठीक है, बहुत कम बार ही आए हैं ssc में, लेकिन मैंने सोचा कि अगर ये टॉपिक है तो मैं इसको डिस्कस कर दूं, ठीक है, तो इसलिए मैंने डिस्कस किया है, ठीक है। Here I is not subject of reference of considering, so there is no subject of reference for considering, still the sentence is correct, ठीक है।
चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट आपको पता है कि हम पी वाई क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, तो आज हम बात करेंगे सिक्स दिसंबर के शिफ्ट फोर की, तो यानी कि सिक्स दिसंबर के चारों शिफ्ट आज कंप्लीट हो जाएंगे, ठीक है। डेली एक एक शिफ्ट मैं डिस्कस करता हूँ, तो दस सेकेंड मिलेंगे आपको आंसर करने, वन वर्ड सब्स्टिट्यूट है, ठीक है। A group of stars having a particular shape, चार ऑप्शन है, ऑर्बिट, गैलेक्सी, प्लेनेट, कॉन्स्टेलेशन, ठीक है। आई होप आप लोगों ने आंसर कर दिया होगा, बहुत ही ईजी है, दो से तीन सेकेंड आपको लगे होंगे मुश्किल से, बहुत बार आ चुका है और बहुत ईजी है। तो इसका राइट आंसर है कंस्टेलेशन, ठीक है, कंस्टेलेशन, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करता हूँ, बाद बाकी इजी वर्ड है, आप इसको खुद कर सकते हो। चलिए नेक्स्ट है, आपको सिनोनिम्स बताना है इनहेरेंट का, ठीक है। चार ऑप्शन है, इनबॉर्न, इंक्रीज, कंक्लूजन, सुपरफिशियल। कल ही मैंने इसको डिस्कस किया था कल ही के क्लास में, तो आई होप आप लोगों ने सही आंसर कर दिया होगा अभी तक। तो आपको पता है इनहेरेंट का जो सिनोनिम्स होगा वो क्या होगा, इनबॉर्न, ठीक है। इनहेरेंट कैरेक्टर होता है, इनबॉर्न से जन्मजात बोलते हैं, इंक्रीज मतलब बढ़ाना, कंक्लूजन निष्कर्ष, ठीक है। सुपरफिशियल मतलब होता है सतह, जो सतह पे होता है, सोलो, ठीक है, सोल बोल सकते हैं इसको, सोल भी बोलते हैं, ठीक है, और सोलो भी बोलते हैं, सैलो, ठीक है, आप इसको याद रख सकते हो। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट आपको वन वर्ड ही बताना है, ठीक है। अ स्मॉल आइलैंड बहुत ईजी है, क्लोजेट, इजलेट, लैगून, इस्थमस, क्या होगा, ठीक है। चलिए इसके साथ टाइम अप हो गया। आई होप आप लोगों ने सही आंसर बता दिया हो। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आइलेट, ठीक है। आइलेट होता है छोटा एकदम स्मॉल आइलैंड को बोलते हैं आइलेट। क्लोजेट क्या होता है कि आप बोल सकते हो कि अलमारी बोल सकते हो इसको, अलमारी जैसा ही हो जाता है, ठीक है, जिसमें एक डोर लगा होता है, स्पेशली हम इसमें कपड़े ही रखते हैं, ठीक है, एक स्पेस होता है डोर लगा हुआ, ठीक है, अलमारी ही होता है, उसी को क्लोजेट बोलते हैं। लेगून क्या होता है, आप लोगों ने पढ़ा होगा, लेगून खाड़ी होती है जो दो वाटर बॉडीज को कनेक्ट करे, ठीक है, पॉन्ड रिवर कुछ भी होते हैं जो दो बड़े बड़े वाटर बॉडी को कनेक्ट करते हैं उसी को लेगून बोलते हैं। और इस्थमस क्या है कि दो लैंड वाले जो होते हैं, लैंड होता है, दो लैंड को जो कनेक्ट करता है उसी को इस्थमस बोलते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट आपको वन वर्ड ही बताना है, ठीक है, दस सेकेंड, बहुत ईजी है, बहुत बार पूछा जाएगा। A huge building with a spacious area to house aircraft, ठीक है, हैंगर, हाउस, हैंगर, एयरपोर्ट, ठीक है। आई होप आप लोगों ने आंसर कर दिया होगा, बहुत बार पूछा जा चुका है ssc में, आप ऐसे कह सकते हो कि हर साल किसी न किसी शिफ्ट में ये पूछ ही लेता है, ठीक है। तो इस आप कंफ्यूज मत होना, दो टाइप के हैंगर होते हैं। ये हैंगर जो हम घर में टांगते हैं, अपने खूंटी बोलते हैं इसको, ठीक है, जिसपे हम लोग क्रॉस टांगते हैं, ठीक है, हाउस आपको पता है, तो ये हैंगर होता है, जो करेक्ट हैंगर ये है जहाँ पे एयरक्राफ्ट को रखा जाता है, ठीक है। एयरपोर्ट आपको पता ही है।
चलिए नेक्स्ट डिस्कस करते हैं। नेक्स्ट आपको सिनोनिम्स बताना है बिलीफ का। चार ऑप्शन है, प्रॉमिस, फेथ, सिस्टम, रिलीजन। सबसे इजी क्वेश्चन आज का, ठीक है। दो से तीन सेकेंड काफी थे, मैंने दस सेकेंड ज्यादा ही दे दिया, ठीक है। आई होप आप लोग सभी सही आंसर कमेंट कर दिए होंगे अभी तक, ठीक है। तो बिलीफ मतलब क्या होता है, इसका सिनोनिम्स की बात करें तो होता है फेथ, विश्वास, ठीक है। प्रॉमिस पता है आपको, सिस्टम पता है, रिलीजन पता है, तो ये सब बहुत ईजी वर्ड है, आप इसको खुद कर लेना। चलिए नेक्स्ट की बात करते हैं। नेक्स्ट आपको Antonyms बताना है लेजर का, ठीक है। आप हेल्प ले सकते हो इस सेंटेंस का। चार ऑप्शन है, डेवलपमेंट, वर्किंग, ग्रोथ, रिस्ट्रिक्टेड। तो ये मैंने डिस्कस कर रखा है शुरुआत के चार या पांच क्लास में, किसी में मैंने डिस्कस किया था, तो आप लोग अभी तक आई होप आंसर कर ही दिए होंगे। बहुत ईजी, आपको कोई हेल्प की जरूरत नहीं पड़ी होगी इस सेंटेंस की। तो लेजर मतलब क्या होता है, आप देखे होंगे लेजर मतलब होता है आराम, ठीक है। होता था ना आ, आपका लेजर पीरियड भी होता था स्कूल्स में, कॉलेज में, ठीक है। ईज बोल सकते हैं इसको, जब खाली होते थे आप आराम करते थे, कोई क्लास ही नहीं होती थी, ठीक है। तो इसका Antonyms क्या हो जाएगा, वर्किंग, कार्यरत, ठीक है। डेवलपमेंट आपको पता है, विकास, ठीक है। और ग्रोथ आपको पता है, ग्रोथ, डेवलपमेंट, ये सब क्या है, सिनोनिम्स हैं, ठीक है। रिस्ट्रिक्टेड आपको पता है, प्रतिबंध, वर्जित, बैन, ठीक है। चलिए मैं लिख देता हूँ, ये हो जाएगा बैंड। और क्या बोल सकते हैं, बाउंडेड भी बोल सकते हैं इसको। जो चीज बैन है तो रिस्ट्रिक्टेड है तो बाउंडेड होगा। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट आपको इस ईडियम का मतलब बताना है, गेस्चर ऑफ पीस। चार ऑप्शन है, a grass window, widow, halcyon days and olive branch, mother wheat. चलिए इसी के साथ टाइम अप हो चुका है। आई होप आप लोगों ने आंसर कर दिया होगा। तो गेस्चर ऑफ पीस का मतलब होता है एन ऑलिव ब्रांच, ठीक है। इसका जो सही है वो है एन ऑलिव ब्रांच। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट आपको सिनोनिम्स बताना है फटीग का, ठीक है। ये भी इजी है, दस सेकंड मिलेंगे। टायर्डनेस, फीबलनेस, इफोर्ट, लोफ। बहुत ही इजी क्वेश्चन है। आई होप आप लोगों ने आंसर कर दिया होगा, सबके आंसर करेक्ट ही आए होंगे। फटीग मतलब क्या होता है, थकान। टायर्डनेस इसका सिनोनिम्स हो जाएगा, ठीक है। थकान हो जाता है, वियरीनेस बोल सकते हो आप इसको, क्या बोल सकते हो, वियरीनेस, ठीक है, वियरीनेस बोलते हैं, एग्जॉशन बोल सकते हैं। फीबलनेस मतलब क्या होता है, दुर्बलता, वीकनेस, ठीक है, आप इसको बोल सकते हो वीकनेस, ठीक है। और एक और होता है डेबिलिटी, डेबिलिटी, डेबिलिटी मतलब भी होता है फीबलनेस, ठीक है। इफोर्ट आपको पता है, प्रयास, ट्राई, चलिए मैं लिख देता हूँ ट्राई, इंडेवर, इंडेवर, ठीक है, ये सब हो गया। लोफ क्या होता है? पाव रोटी, ठीक है, ब्रेड का एक टुकड़ा होता है, ब्रेड होता है जो कि बेक किया होगा, ठीक है। अब ये समझो लोफ इसको बोलते हैं, इसकी ये ब्रेड होता है पूरा सा, जो एक ब्रेड होता है उसको बेक किया जाता है, और जब इसको पीस बाय पीस जो काटते हैं, ठीक है, आप देखोगे कि आप बेकरी वाला देता है आपको पीस बाय पीस काट के, ठीक है, तो जो एक पीस होता है, एक टुकड़ा होता है, इसी को बोलते हैं लोफ, ठीक है। तो आप ऐसे याद रखना, ब्रेड पूरा होता है, अगर आपसे ब्रेड पूछे तो आप इसको टुकड़े को मत बोलना, आप पूरे को बोलते हैं ब्रेड, ठीक है, इसको बोलते हैं ब्रेड जो कि बेक्ड होता है। लेकिन एक स्लाइस जो होता है, ऐसा जो स्लाइस बना होता है, ठीक है, ऐसा स्लाइस होता है, डॉट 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 ऐसे ऐसे रहते हैं ना उसमें बहुत सारा, तो ये होता है हमारा लोफ, ठीक है, इसको बोलते हैं लोफ, ठीक है। तो कंफ्यूज मत होना आप लोग कि लोफ क्या है और ब्रेड क्या है, इसमें कंफ्यूज नहीं होना, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट हमारा क्या है, ईडियम का मतलब आना है, born with a silver spoon in mouth. बहुत इजी है, आप लोगों ने बहुत बार इसको कर रखा हुआ। Born with a spoon that was not of gold, born to not so rich parent, born in riches and luxury, और born with a spoon stuck in his mouth. चलिए टाइम अप हो गया, बहुत ईजी था, बहुत बार पूछा जा चुका है, आप लोग के लिए ये इजी पीजी था। Born to rich and luxury, ठीक है, चांदी का चम्मच लेके पैदा हुआ, मतलब लग्जरी में हुआ, अमीरी में उसका जन्म हुआ। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। तो नेक्स्ट आपको होमवर्क है, वन वर्ड इसका बताना है, intentionally starting a fire to damage something, ठीक है, इंटेंशन से स्टार्ट कर देता है फायर, देख पा रहे हो इसको, जानबूझ के इसने आग लगा दी पीछे, उसे मजा आता है। तो इसका वन वर्ड आपको बताना है और कब से कब तक बताना है, ठीक है। तो 5:30 में, जब 5:25 में ऐसे हमारी क्लास ओवर हो जाती है, लेकिन 5:30 से लेके आप 10 पी एम सेम डे, ठीक है, आप करना, ताकि मैं इंक्लूड कर पाऊँ आपके भी कमेंट्स, और आप लोग आंसर करो, कमेंट्स ज़्यादा से ज़्यादा करो, होमवर्क जो मिलता है, ठीक है, ये सब पी वाई क्यू ही है, तो आपका फ़ायदा ही है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। आज का क्लास आपको कैसा लगा कमेंट में ज़रूर से ज़रूर बताएं, अच्छा लगा हो तो लाइक करें और अपने दोस्तों में शेयर कर दें जिन्हें vocab और english grammar की ऐसी क्लास चाहिए जो कि बहुत कम समय में ख़त्म हो जाए। जैसा आपको पता है कि हमारी क्लास है 25 से 30 मिनट, हार्डली 26 मिनट तक होती है, 25 मिनट के अंदर ही समाप्त हो जाती है, जिसमें हम इंपॉर्टेंट रूल्स भी डिस्कस कर लेते हैं ग्रामर का, ठीक है, पी वाई क्यू भी कर लेते हैं और vocab भी स्टडी कर लेते हैं Mnemonics के साथ एक फन वे में, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं फिर कल। जय हिंद, जय भारत।